आज की हमारी वीडियो एक ऐसे Film Director के बारे में है जिन्होंने टिपिकल Bollywood स्टाइल की फिल्मों से अलग कुछ फिल्में बनाई, जिसकी वजह से फिल्म इंडस्ट्री में उनकी एक अलग पहचान बनी है और एज एन Actor तो आप उन्हें काफी फिल्मों में देख ही चुके होंगे। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं Rajat Kapoor की। Hello friends and welcome to another episode of Palat Tera Dhyan Kidhar Hai। आज के दौर में जहां Bollywood में सौ सौ करोड़ बजट की फिल्में बन रही हैं, ऐसे में Rajat Kapoor ने लो बजट फिल्में बनाने का बीड़ा उठाया है और यकीन मानिए इनकी ये लो बजट फिल्में भी इन बड़े बड़े बजट फिल्मों से किसी भी मायने में कम नहीं हैं। इन जैसे डायरेक्टर्स ने उन लोगों के लिए Bollywood के रास्ते खोल दिए हैं जो कि काफ़ी क्रिएटिव और टैलेंटेड होने के बावजूद भी पैसे या यूं कहिए फाइनेंशियल अभाव में फिल्में नहीं बना पाते हैं। Raghu Romeo फिल्म के लिए भी वो लोगों को ईमेल्स करते थे, उनसे मिलते थे, उनसे बातचीत करते थे, उन्हें अपने Project के बारे में बताते थे और इस तरह से उन्होंने उस फिल्म के लिए पैसा इकट्ठा किया था। लेकिन ये सब कैसे हो पाया? Just because he was confident of his work. उन्हें पता था कि वो क्या करने जा रहे हैं, क्या बनाने जा रहे हैं और फाइनली उन्होंने बनाई Raghu Romeo, जिसे बेस्ट फिल्म के लिए नेशनल अवार्ड तो मिला ही था, साथ ही साथ मामी इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में भी बेस्ट फीचर फिल्म दो हज़ार तीन का अवार्ड मिला था। करियर के शुरुआत से ही Rajat Kapoor एकदम क्लियर थे कि उन्हें किस तरह की फिल्में बनानी है। एक तरफ जहां हाई बजट कॉमर्शियल फिल्में धड़ल्ले से बन रही है, वहीं दूसरी ओर कुछ डायरेक्टर्स ने लो बजट और आर्ट के नाम पर सेक्स और वायलेंस पे फिल्में बनानी शुरू कर दी हैं और दोनों ही तरह की फिल्में अच्छा बिजनेस कर जाती हैं, क्योंकि Bollywood में शुरू से एक ही पैटर्न पे फिल्में बनती आ रही हैं। पहले परिवार वाली, फिर रोमांटिक, फिर थ्रिलर, फिर कॉमेडी। लेकिन इन सारी फिल्मों में कुछ चीजें एकदम कॉमन होती थी, जैसे कि हीरो अच्छा ही होगा, विलन बुरा ही होगा, हीरोइन गाना ही गाएगी। ये दौर काफी वक्त तक रहा। इसके बाद आर्ट फिल्म्स ने Bollywood में अपनी जगह बनानी शुरू कर दी और उसके बाद आर्ट फिल्म्स को भी कॉमर्शियलाइज करके दिखाया जाने लगा और इस तरह से Bollywood दो भागों में बट गया, कॉमर्शियल फिल्म्स और आर्ट फिल्म्स। लेकिन Rajat Kapoor ने इन दोनों से अलग हटके फिल्म बनाने का सोचा। आर्ट फिल्म में आर्ट के नाम पर सेक्स परोसा जाना कोई नई बात नहीं है और कॉमर्शियल फिल्मों में आजकल क्या होता है ये तो आप जानते ही हैं, लेकिन Rajat Kapoor ने वो रास्ता चुना जो एकदम अलग था। Raghu Romeo तो उनकी एक अलग तरह की फिल्म थी ही, लेकिन उनकी फिल्म Ankho Dekhi भी एक बेहतरीन फिल्म थी जिसे बेस्ट Actor, बेस्ट फिल्म और बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस के कई अवार्ड्स मिल चुके हैं। लेकिन ये बड़े दुख की बात है कि तीन तीन नेशनल अवार्ड, एक प्रेसिडेंट गोल्ड अवार्ड और इसके अलावा बेहतरीन फिल्में बनाने के बावजूद भी आज उनके पास एक फिल्म बनाने के लिए प्रोड्यूसर नहीं आता है, जो इस बात को सीधा सीधा दर्शाता है कि फिल्म बनाने का स्तर, हमारा फिल्म देखने का स्तर, सब कुछ काफी गिर चुका है। अब Rajat Kapoor अपनी अगली फिल्म बनाने जा रहे हैं जिसके लिए वो फंड्स इकट्ठा कर रहे हैं। अब इसके लिए मैं, आप, हम सब मिलके अपने अपने तरीके से जितना हो सके उनको सपोर्ट कर सकते हैं इस Website पे जाके। जी हाँ, इस Website पे जाके आप उन्हें पैसों से सपोर्ट कर सकते हैं ताकि वो एक बेहतरीन फिल्म बना सके। Website में लिखा है कि आप जितना भी चाहे पैसा दे सकते हैं, कम या ज्यादा जितना भी आप अफोर्ड कर सकते हैं। नहीं दे सकते तो एटलीस्ट अपने दोस्तों रिश्तेदारों को इस बारे में बताएं। अगर वो भी नहीं कर सकते तो एटलीस्ट अपनी बेस्ट विशेस तो उन्हें जरूर दें। इस Website पर जाके आप ऑनलाइन डोनेट कर सकते हैं और जो लोग भी पैसा डोनेट करेंगे उनका नाम और अमाउंट उस Website पर दिखाई देगा। इसके अलावा फिल्म के क्रेडिट्स में भी उनका नाम आएगा। दोस्तों, ये किसी भी तरह का स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, मैं सिर्फ सपोर्ट करना चाहता हूं इन जैसे काबिल डायरेक्टर्स को। तो I hope कि आप सबका साथ रजत जी को मिलेगा और वो एक बेहतरीन फिल्म बनाएंगे। That's all for today friends. Please like, comment, share and subscribe the channel if you like the video. Like me on Facebook, links are in the description. Be safe, have fun. मिलते हैं अगली बार फिर किसी नए एपिसोड के साथ। तब तक के लिए।